हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए practice set नंबर 12, जो कि बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के लिए platform vol 2 के बुक से चलाया जा रहा है। 1 से 11 तक के सेट्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके प्रीवियस सेट्स देख सकते हैं। अगर इस वीडियो का आप लोगों को pdf चाहिए तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन से ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप। वहाँ सारे डेली बेस पे आप लोगों को pdf और साथ ही साथ कुछ study material भी डेली बेस पे प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। एक चीज़ और कि अब बहुत सारे लोगों का क्यूरीज था हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी ये सब, तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी का सब्जेक्ट बाय इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उसका लेक्चर बना के डला हुआ है और उसका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है geography Indian, geography Indian polity करके, तो आप जाके वहां से देख लीजिएगा, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है प्राचीनतम भारतीय विश्वविद्यालय के अवशेष ब्लैंक में है। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तक्षशिला विश्वविद्यालय। लेकिन तक्षशिला विश्वविद्यालय जो है वो वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। ठीक है, अगर हम बात नालंदा विश्वविद्यालय की कर लेते हैं तो नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो इंडिया में स्थित है और इसकी जो स्थापना है वो गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम ने करवाया था। किसने करवाया था? कुमार गुप्त प्रथम ने। और फिर इस नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करवा दिया था बख्तियार खिलजी ने। ठीक है, उज्जैन की अगर और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं, उज्जैन की अगर हम बात करते हैं तो उज्जैन तो अवंती महाजनपद की क्या थी? राजधानी थी, जो सिपरा नदी पर स्थित है। अगर हम विक्रमशिला की बात करते हैं तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के महानतम शासक धर्मपाल के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number 2। Question number 2 कह रहा है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले से आप लोगों को पता ही होगा कि गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वो महात्मा गांधी को राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, अब गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु थे महादेव गोविंद रानाडे। ठीक है, और इसकी स्थापना कब किए थे उन्होंने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की? 1905 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third. Question number third कह रहा है कि भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड किसके शासनकाल में बनाए गए थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शेरशाह के शासनकाल में बनाया गया था। ठीक है, और फिर इसके बाद गवर्नर जनरल जो था ऑकलैंड, ठीक है, जो 1936 से लेकर 1942 तक गवर्नर जनरल रहा है, तो ये जो गवर्नर जनरल ऑकलैंड था इसी के द्वारा जीटी रोड का पुनर्मरम्मत भी करवाया गया था। और जीटी रोड किसको किसको जोड़ती है? कोलकाता को अमृतसर से, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब हुआ था? तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और फिर फ्रेंच ईस्ट इंडिया जो कंपनी था वो अपना प्रथम कारखाना भारत में कहाँ खोला था? सूरत में सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक है। और दूसरा कारखाना खोला था सिक्सटीन सिक्सटी नाइन में, कहाँ? मसूलीपट्टनम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Lumbini, option number D Lumbini. Gautam Buddha का जो जन्म था वो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। और फिर कुशीनगर में गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था कब? चार सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। गौतम बुद्ध से याद रखिएगा कि सारनाथ में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिया था, तब आंसर हो जाएगा श्रावस्ती। सबसे अधिक उपदेश कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में दिए थे। गौतम बुद्ध से एक और चीज याद रखिएगा कि गौतम बुद्ध को क्या बोला जाता है? लाइट ऑफ एशिया बोला जाता है, मतलब कि एशिया का ज्योति पुंज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय सेना आजाद हिंद फौज ने द्वितीय विश्व युद्ध में किसके विरुद्ध युद्ध किया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Great Britain के खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि कालीबंगन किस प्रदेश में अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में। कालीबंगन है कहाँ? राजस्थान के गंगानगर जिले में स्थित है, ठीक है। कालीबंगन से एक चीज याद रखिएगा, कालीबंगन को हड़प्पा संस्कृत सभ्यता की तीसरी राजधानी मानी जाती है। क्या? तीसरी राजधानी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अमृतसर, यानी ऑप्शन नंबर ए। और हुआ कब था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। और क्यों हुआ था? जो रॉलेट एक्ट आया था, जिसको कि क्या कहा जाता है? काला कानून, तो वो जो रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे कौन? डॉक्टर सतपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, और इन्हीं को दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया था इसमें रॉलेट एक्ट का विरोध करते हुए। और इन दोनों के गिरफ्तारी के विरोध में ही क्या हुआ था? जलियांवाला बाग में सम्मेलन किया जा रहा था। और फिर जो जनरल ओ डायर आया था वो गोली चलाने का आदेश दे दिया था, जिसमें काफी लोग मारे गए थे, ठीक है। एक चीज और याद रखिएगा जलियांवाला बाग हत्याकांड से कि सरकार ने इस घटना की जांच के लिए कि कौन से आयोग की गठन किया था? हंटर आयोग का गठन किया था। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि कांग्रेस ने किसकी अध्यक्षता में एक समिति बनाई थी? तो कांग्रेस ने मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में इसकी जांच के लिए एक समिति बनाया था। फिर याद रखिएगा कि जनरल ओ डायर को उधम सिंह ने उन्नीस सौ चालीस में गोली मार दिया था, ठीक है।
इस क्वेश्चन से एक और, इस जलियांवाला बाग से एक और क्वेश्चन जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि इस कांड के विरोध में गांधी जी ने केसरे हिंद, जमाल जमनालाल बजाज ने राय बहादुर और रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस लौटा दी थी। तो ये सारे चीज जो है वो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine कह रहा है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? तो यह बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कहा गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। तिलक से एक चीज याद रखिएगा, तिलक को क्या लोकमान्य की भी उपाधि दी गई है। और ये बाल गंगाधर तिलक से एक चीज और याद रखिएगा कि इन्होंने होम रूल लीग, ठीक है, होम रूल लीग कब, अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में स्टार्ट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि महावीर का जन्म किस क्षेत्रीय क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ज्ञात्रिक क्षत्रिय गोत्र में हुआ था। और हुआ था कब? 540 बीसी में, ठीक है। और इनका फिर मृत्यु कब हुआ था? चार सौ अड़सठ ईस्वी में पावापुरी में, ठीक है। महावीर जैन से याद रखिएगा कि ये जैन धर्म के अंतिम और चौबीसवें तीर्थंकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ बयालीस, यानी ऑप्शन नंबर डी। और ये कहां से? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को बॉम्बे के ग्वालियर टैंक मैदान, ग्वालियर टैंक मैदान से पारित हुआ था, ठीक है। और इसी जो 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को जब बॉम्बे के ग्वालियर टैंक से महात्मा महात्मा गांधी भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किए थे, तो इसी समय उन्होंने नारा दिया था करो और मरो। और फिर एक दिन बाद ही मतलब 9 अगस्त को ही क्या हुआ था, ऑपरेशन जीरो आवर के तहत महात्मा गांधी समेत भारत के कई बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था, ठीक है। एक चीज और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस रेडियो का संचालन कौन करती थी? तो उनका नाम याद रखिएगा उषा मेहता उनका नाम था, ठीक है। मतलब भारत छोड़ो आंदोलन के समय उषा मेहता जो थी वो कांग्रेस रेडियो का संचालन करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि फ्रांस की क्रांति के समय मतलब 1789 में वहां का राजा कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लुई सोलहवां था, ठीक है। अब फ्रांस की क्रांति स्टार्ट कब हुई थी? 14 जुलाई 1789 में जब बास्तिल का किला तोड़ना प्रारंभ हुआ था, वहीं से फ्रांस की क्रांति स्टार्ट हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि नेताजी सुभाष चंद्र सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह पटियाला में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है वर्शिपिंग फॉल्स गॉड्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D Arun Shourie, ठीक है।
विक्रम सेठ से याद रखिएगा कि विक्रम सेठ जो थे वो गोल्डन गेट पुस्तक का लेखक थे, ठीक है। अरुंधति रॉय से कौन है? अरुंधति रॉय से याद रखिएगा the God of small things पुस्तक के लेखक थे अरुंधति रॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मनीला, फिलीपींस की राजधानी जो है वहीं इसका मुख्यालय है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में स्थापना हुई थी। एक चीज याद रखिएगा एडीबी से कि एडीबी में का जो अध्यक्ष होता है वो हमेशा जापान का होता है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो शेयर है एडीबी में वो जापान का ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, wings of fire पुस्तक के लेखक कौन है? तो विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक हैं हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Abdul Kalam से और कुछ पुस्तकों का नाम याद रखिएगा। एक जो पुस्तक बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है वो है इग्नाइटेड माइंड्स, ठीक है। इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक के लेखक भी कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो 8 मार्च को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। 10 मार्च से याद रखिएगा कि 10 मार्च को सीआईएसएफ जो है उसका राइजिंग डे मनाया जाता है। 18 मार्च को मनाया जाता है आयुध निर्माण दिवस और 28 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में है। लखनऊ से याद रखिएगा दो चीज कि ये गोमती नदी पर स्थित है और लखनऊ को नवाबों की नगरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि सात संकेत अक्षरों में टीआरपी से क्या अभिप्राय है? आप लोग जनरली टीआरपी बर्ड का नाम सुनते होंगे कि न्यूज वाले इसलिए ये कर रहे हैं क्योंकि उनका टीआरपी बढ़ जाए। तो आखिर ये टीआरपी होता क्या है? तो टीआरपी इतना तो कंफर्म है कि टेलीविजन से रिलेटेड है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, television rating point है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है वैश्वीकरण से बिहार के किस उद्योग को प्रोत्साहन मिला है? तो जब वैश्वीकरण हुआ था, वैश्वीकरण से बिहार के पर्यटन उद्योग को प्रोत्साहन मिला है, ठीक है। देखिए जनरली जो हुआ था भारत में उदारीकरण का जनक, एक चीज और क्वेश्चन पूछा जाता है कि उदारीकरण का जनक मतलब अगर उदारीकरण की बात करते हैं तो ठीक है, तो उदारीकरण का जनक कौन है? उदारीकरण का जनक है मनमोहन सिंह, याद रखिएगा एक चीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा आर्थिक सुधार संबंधित नवीन आर्थिक नीति कब अपनाई गई? तो ये कब अपनाया गया है? उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि कृषि उत्पादों के मानकीकरण के लिए किस मानक का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एगमार्क का उपयोग किया जाता है। ठीक है, आईएसआई का उपयोग क्यों किया जाता है? आईएसआई मार्क जनरली उस वस्तुओं के लिए यूज किया जाता है जिसका टिकाऊपन, मतलब जो कितना ज़्यादा टिकाऊ है उस वस्तुओं के लिए इसका मानक प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि बाजार के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो जेबी से के द्वारा बाजार के नियम का प्रतिपादन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और जेबी से के अनुसार ही था कि पूर्ति जो होता है अपनी मांग स्वयं उत्पन्न कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है कि ब्लैंक अभिक्रिया तब होती है जब सोडियम सल्फेट बेरियम क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करता है। देखिए इसका अगर हम केमिकल फार्मूला लिखेंगे तो होगा क्या, B A C L two, ठीक है, plus N A two S O four मिलके क्या बनाएगा, B A S O four plus two N A C L. तो यहाँ देखिए तो एन ए का भी और बी ए का भी दोनों में क्या हो रहा है, विस्थापन अभिक्रिया हो रहा है। मतलब अगर इसको हम कहते हैं जब दोनों में होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, दोहरा विस्थापन बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोहरा विस्थापन। अब है बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि फिटकरी एक उदाहरण, फिटकरी किसका उदाहरण है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, द्विक लवण का उदाहरण है फिटकरी। फिटकरी के अगर अनुसूत्र की हम लोग बात करते हैं तो क्या होता है, K two S O four A L two S O four का whole three plus twenty four H two O. ठीक है, ये फिटकरी का होता है। फिटकरी से एक चीज़ याद रखिएगा, इसका प्रयोग जो होता है वो जल को शुद्ध करने या चमड़े की फैक्ट्री में या फिर कपड़ों की रंगाई इत्यादि में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि ब्लैंक कोशिका विभाजन में वृद्धि करता है। तो कोशिका विभाजन में क्या वृद्धि करता है, साइटोकाइनिन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और साइटो जो साइटोकाइनिन है इसका खोज कब हुआ था? इसका खोज उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में मिलर के द्वारा किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्पण की प्रतिबिंब सतह पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पोल दर्पण, यानी option number A. Next question है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि पृथ्वी का पृथ्वी का द्रव्यमान है, तो पृथ्वी का जो द्रव्यमान है वो है five point nine seven six into ten to the power twenty four. तो इसको हम अगर राउंड फिगर में लिखेंगे तो लिख सकते हैं ten into six into ten to the power twenty four. तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और अगर पृथ्वी का घनत्व पूछ दे तब पृथ्वी का जो घनत्व है वो है फाइव पॉइंट फाइव टू ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि सफ़ेद फास्फोरस को ब्लैंक में संग्रहित किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सफ़ेद फास्फोरस को ठंडे पानी में संग्रहित किया जाता है। ठीक है, और श्वेत फास्फोरस का अनुसूत्र कितना होता है? पी फोर, और लाल फास्फोरस का पी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त ब्लैंक में लेथेनाइट्स और एक्टिनोसाइट्स होते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः और सात। देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में अगर बात करें तो परमाणु संख्या संतावन से लेके इकहत्तर तक को लेंथेनाइट श्रेणी में रखा जाता है और परमाणु संख्या 89 से लेके 103 तक को, ठीक है, मतलब 89 से लेके 103 तक को एक्टिनोसाइट श्रेणी में रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि ब्लैंक एक क्षार धातु है। तो सोडियम क्या है? एक क्षार धातु है। सोडियम से याद रखिएगा कि सोडियम इतना मुलायम होता है कि इसको चाकू से भी आसानी से काटा जा सकता है और पानी में सोडियम हल्का होने के कारण ही ये पानी में क्या होता है? तैरने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Thirty two कह रहा है कि लिथियम नाइट्रेट का सूत्र है। तो लिथियम नाइट्रेट का सूत्र क्या है? L I N O three. तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है ब्लैंक में कोशिकाओं को ढीला पैक किया जाता है ताकि बड़े अंत क्रियात्मक रिक्त स्थान मिल सके। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मृदु तक, यानी ऑप्शन नंबर डी। यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पैरेन्काइमा बोलते हैं। पैरेन्काइमा जो होता है वो अत्यंत सरल प्रकार का एक परमानेंट ऊतक है, मतलब पैरेन्काइमा क्या है? एक परमानेंट टिश्यू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि जब दो समान बल किसी निकाय पर और विपरीत दिशा में कार्य कर रहे हैं तो निकाय पर कार्य करने वाला बल बन जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? जब दो समान बल किसी एक ही चोट पर दोनों साइड से लगेगा, यानी कि क्या हो जाएगा, वहां पे बल कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शून्य। ठीक है, और जब बल एवं बल की दिशा में विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण हो तो कार्य का मान क्या हो जाता है? शून्य। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला आप लोग पढ़े ही होंगे कि W बराबर एफ एस कॉस थीटा। तो यहाँ कॉस थीटा अगर हम कॉस 90 रख देते हैं तो कॉस 90 is equal to हो जाएगा जीरो। तो जित इसमें फिर जितना भी होगा तो जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है ब्लैंक तत्व में दो कक्ष होते हैं जो पूर्ण रूप से भरे हुए होते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आर्गन। आर्गन का देखिए एटॉमिक नंबर होता है टेन, तो अगर हम इसका बनाएंगे तो ये इसमें दो इलेक्ट्रॉन और इसमें आठ, तो दो और आठ दस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है ब्लैंक धातु का उपयोग इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? टंगस्टन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि टंगस्टन का जो गलनांक होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, कितना होता है टंगस्टन का गलनांक? 3500 डिग्री सेल्सियस के लगभग में टंगस्टन का गलनांक होता है। अब भारत में अगर टंगस्टन का उत्पादन बोले तो सबसे ज्यादा कहाँ होता है? राजस्थान के देगाना खान में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि इथेन में प्रत्येक कार्बन परमाणु कितने से बंधे होते हैं। देखिए अगर हम इथेन की बात करते हैं तो इथेन क्या होता है? सी टू एच सिक्स। अब देखिए इसका अगर हम बनाएंगे तो ऐसे बनता है कुछ सी सी एच, यही है इथेन। अब देख लीजिए, खुद से देख लीजिए कि जो कार्बन एटम्स हैं वो कितने अणुओं से बंधे हैं, एक दो तीन और एक चार। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चार परमाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है परिवर्तनीय संयोजकता ब्लैंक द्वारा प्रदर्शित की जाती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संक्रमण तत्व द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि विकास का सिद्धांत हमें बताता है कि कैसे जीवन सरल से अधिक जटिल रूपों से विकसित हुआ है। तो किसका? डार्विन का विकास का सिद्धांत ये बताता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, डार्विन से एक चीज और याद रखिएगा कि इन्होंने 1859 में एक पुस्तक लिखा था ओरिजिन ऑफ स्पेसीज। ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ओरिजिन ऑफ स्पेसीज पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो यही डार्विन के द्वारा लिखा गया है। और इन्होंने एक जैव विकास के संदर्भ में क्या दिया था? प्राकृतिक चयन का सिद्धांत भी दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty. Question number forty कह रहा है ब्लैंक में मांसपेशियों के लयबद्ध संकुचन के परिणाम स्वरूप बच्चा पैदा होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गर्भाशय। गर्भाशय में मांसपेशियों के लयबद्ध संकुचन के परिणाम स्वरूप क्या होता है? बच्चा पैदा होता है। गर्भाशय की रचना जो होती है वो जनरली एक नाशपाती के समान होती है और गर्भाशय जो होता है वो समानता 7.5 सेंटीमीटर लंबा, 5 सेंटीमीटर चौड़ा और 3.5 सेंटीमीटर मोटा होता है। और ये जो गर्भाशय का जो निचला भाग होता है वो संकरा होता है और उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रीवा कहते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number 41। Question number 41 कह रहा है ब्लैंक ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एपिथेलियल ऊतक जो होते हैं वो, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एपिथेलियल। ठीक है, ऊतकों से एक चीज याद रखिएगा कि ऊतकों का जो अध्ययन होता है वो हिस्टोलॉजी कहलाता है। ये जो एपिथेलियल ऊतक होते हैं ये जनरली चार प्रकार के होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 42। Question number 42 कह रहा है कि पल्स इसकी तरंग है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? पल्स जो है वो कुछ समय की कुछ समय अवधि की तरंग है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 43। Question number 43 कह रहा है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया जो गर्मी और प्रकाश पैदा करती है वो है। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया जो गर्मी और प्रकाश पैदा करती है वो क्या है? दहन है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, देखिए, कोई भी जो रासायनिक अभिक्रिया होती है जिसमें ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होता है वही तो दहन कहलाता है। और दहन क्या है? एक ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। देखिए, जितने भी दहन क्रियाएं होंगी वो सब ऑक्सीकरण क्रिया होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो सब ऑक्सीकरण क्रिया होगा वो दहन क्रिया होगा ही होगा। ठीक है, ऑक्सीकरण में मतलब कि अगर हम बात करते हैं तो एक चीज़ दहन की अगर हम बात करते हैं तो दहन से एक चीज़ याद रखिएगा कि ऑक्सीजन जो होता है वो दहन का पोषक होता है और जो CO2 होता है वो दहन का अपशोषक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि एक कंडक्टर का प्रतिरोध सीधे अनुपातिक होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लंबाई का वो सीधा अनुपातिक होता है। प्रतिरोध से याद रखिएगा, प्रतिरोध का एसआई मात्रक जो होगा वो क्या होता है? ओम होता है। जनरली जो किसी चालक का प्रतिरोध जो होता है वो निम्नलिखित कौन-कौन से बातों पर निर्भर करता है? पहला, चालक पदार्थ की प्रकृति पर, चालक के ताप पर, चालक की लंबाई पर और चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि सबसे बाहरी ऑर्बिट में ब्लैंक में इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक समान होगी, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एस और बी आई. एस है यहाँ पे क्या? आर्सेनिक, जिसका एटॉमिक नंबर है 33, और बी आई क्या है यहाँ पे? बिस्मथ, जिसका एटॉमिक नंबर है 83। तो आर्सेनिक का 33 और बिस्मथ का 83। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि शुष्क पर्णपाती जंगल गिर किस राज्य में है? तो गिर कौन से में है? गुजरात में है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये जो गिर नेशनल पार्क है वो किसके लिए फेमस है? शेर के लिए फेमस है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से न्यूनतम दूरी पर होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो कब होगा? जनवरी महीने में, और कब? 3 जनवरी को। तो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और 3 जनवरी को याद रखिएगा न्यूनतम दूरी होती है और 4 जुलाई को मैक्सिमम दूरी होती है। और जो ये मैक्सिमम दूरी होती है उसको अपसौरी कहा जाता है, अपसौर कहा जाता है, और जो मिनिमम होता है 3 जनवरी को उसको उपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि रेडियो तरंगे विक्षेपण के लिए वायुमंडल के ठीक है, रेडियो तरंगे विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित किस स्तरों के लिए उत्तरदायी हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आयन मंडल। ठीक है, या आयन मंडल से एक चीज याद रखिएगा, जितना भी संचार मंडल जो होता है मतलब संचार संबंधी कार्यकाल होता है वो इसी आयन मंडल में स्थापित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि एस्टेरॉयड बेल्ट की उपस्थिति किन दो ग्रहों के मध्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बृहस्पति और मंगल के बीच में है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कौन सा देशांतर प्रधान व्योमोत्तर के साथ मिलकर ग्लोब पर बृहद वृत्त का निर्माण करता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 180 डिग्री देशांतर, यानी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और ये जो 180 डिग्री देशांतर होता है इसी को क्या बोला जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बोला जाता है।
एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर में कौन स्थित है, तो ये चीज याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर में स्थित है बेरिंग जल संधि। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि संचार उपग्रहों में पृथ्वी के स्टेशन से सिग्नल ग्रहण करके विभिन्न दिशाओं में भेजने वाला यंत्र कौन है? तो ये कौन हो जाएगा? Transponder, option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में कौन सा एक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सबसे सर्वाधिक मात्रा में कौन पाया जाता है? ऑक्सीजन। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ऑक्सीजन लगभग 46 से 47% के आसपास पाया जाता है, ठीक है। और अगर हम बात इसके बाद ऑक्सीजन के बाद अगर पूछे कि कौन पाया जाता है, तब हो जाएगा सिलिकॉन, जो कि 27 से 28% मतलब 27.72% के आसपास पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन घास का मैदान नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सेलवास जो है वो घास का मैदान नहीं है, ठीक है। लानोस की अगर बात करते हैं तो ये क्या है? वेनेजुएला और कोलंबिया से संबंधित है, इसका घास का मैदान है। और उसके बाद अगर डॉन्स की बात करते हैं तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा वेनेजुएला धारा, यानी option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्वेज नहर है। स्वेज नहर से एक चीज याद रखिएगा, स्वेज नहर जो है वो 1869 में तैयार हुआ था और 1872 में इसको आवाजाही के लिए खोल दिया गया था। स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ता है। और ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो अगर हम बात कोल नहर की करते हैं तो ये जो कोल नहर मतलब कील नहर जो है वो जर्मनी में है, जो उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है, ठीक है। अगर हम पनामा नहर की बात करते हैं तो पनामा नहर 1914 में बनाया गया था। और अगर हम सू नहर की बात करते हैं तो ये कहाँ है? यूएसए में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी लगभग है। तो इसका जो सही आंसर है वो कितना है? 2.42% है, यानी ऑप्शन नंबर बी। और यही अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भारत की आबादी विश्व की आबादी का कितना परसेंट है, तब हो जाएगा 17.5% 2011 के जनगणना के अनुसार। क्लियर है? चलिए, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, उससे ताकि हम लोगों को पता चल पाए कि हाँ आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है। साथ ही साथ कमेंट करके ये बताइएगा कि आप लोग कितना मार्क्स स्कोर किए। सबसे पहले आप जाके ग्रुप से pdf डाउनलोड कर लीजिएगा और उस pdf को खुद से बनाइएगा और फिर कमेंट करके बताइएगा कि कितना मार्क्स आ रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है और कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कावेरी नदी, यानी ऑप्शन नंबर ए। जो कावेरी नदी है वही तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है। ठीक है, श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम की बात करते हैं तो ये तीनों द्वीप कहाँ है? कर्नाटक में स्थित है। शिव समुद्रम से एक चीज याद रखिएगा, शिव समुद्रम पे ही भारत का प्रथम पन बिजली ऊर्जा केंद्र जो कि 1902 में स्थापित किया गया था। ठीक है, कावेरी नदी से एक चीज याद रखिएगा कि कावेरी नदी को क्या बोला जाता है? दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि जब प्र, किस प्रकार की मिट्टी अधिकतम पानी संजोए रखती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मटियार जो होगा मिट्टी होती है वो सबसे ज़्यादा पानी को क्या करती है? एब्जॉर्ब करके रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि कणों के द्वारा हीट ट्रांसफर की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कंडक्शन। देखिए जो हीट ट्रांसफर होता है उसके जनरली कितने होते हैं? तीन मोड होते हैं। पहला होता है कंडक्शन, दूसरा होता है कन्वेक्शन और तीसरा कौन होता है? रेडिएशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जल के जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए ओजोन भी होता है, क्लोरीन डाइऑक्साइड भी होता है और क्लोरीमन भी होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी उपयुक्त सभी होगा इसका सही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप है। तो ऑक्टेन संख्या क्या है? पेट्रोल का गुणवत्ता का माप है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए जितना ईंधन, जो भी ईंधन होगा उसकी ऑक्टेन संख्या जितना ज़्यादा होगा मतलब वो उतना ही उत्तम क्वालिटी का ईंधन माना जाएगा। देखिए जनरली एक टर्म आप लोग सुने होंगे, उसको हम लोग बोलते हैं नॉकिंग। ठीक है, या हिंदी में अगर बोला जाए तो उसको बोलते हैं आस्फोटन। मतलब जो ईंधन जितना ज़्यादा आस्फोटन करेगा, नॉकिंग करेगा, होता क्या है कि जब हम लोग गाड़ी, किसी भी गाड़ी में फ्यूल डालते हैं तो वो फ्यूल बर्न करता आता है, लेकिन अगर जब वो फ्यूल कंप्लीटली बर्न नहीं करता तो उसका कुछ पार्ट बच जाता है। उससे क्या होता है कि फ्यूल का लॉसेस होता है। तो जो जितना ऑक्टेन संख्या जिसका कम रहेगा वो फ्यूल उतना ही क्या होगा, खराब होगा, जिसको आप मान सकते हैं वो आपकी गाड़ी के कम माइलेज देगा। और जो जितना ज़्यादा होगा वो उतना ज़्यादा ऑक्टेन संख्या होगा, उतना ही वो उत्तम क्वालिटी का ईंधन माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि सोडियम बाष्प लैंप प्रायः सड़क प्रकाश के लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इनका प्रकाश एक वर्णीय और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 63। Question number 63 कह रहा है कि निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पारा। ठीक है, पारा जो है वो ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है। पारा क्या है? साधारण ताप पर भी द्रव अवस्था में विद्यमान रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 64। Question number 64 कह रहा है कि पानी की अस्थायी कठोरता के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड्स व सल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 65। Question number 65 कह रहा है कि शराब पीकर वाहन चलाने के श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A potassium dichromate sulphuric acid का उपयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 66। Question number 66 कह रहा है कि बैंकिंग वातावरण में प्रयोग होने वाले टर्म एनपीए का पूरा नाम क्या है? जनरली आप लोग सुने होंगे कि आजकल एनपी, एनपीए बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इसीलिए बैंकिंग का कंडीशन खराब हो रहा है और बैंकों को क्या कर दिया जा रहा है, मर्ज कर दिया जा रहा है। तो एनपीए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, मतलब जो लोन और ब्याज जो लोन दे चुका दे दिया गया है उस पर अगर 180 दिन तक या ब्याज का कोई भुगतान नहीं होता है तो उसको एनपीए मान लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 67। Question number 67 क्या है कि नाबार्ड का पूर्ण रूप बनाइए, बताइए। तो नाबार्ड का जो पूर्ण रूप होगा वो हो जाएगा national bank for agriculture and rural development, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नाबार्ड की स्थापना 1982 में किया गया था। नाबार्ड का हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अभी एक चीज़ याद रखिएगा, नाबार्ड के अध्यक्ष अभी रिसेंटली चेंज हुए हैं, तो वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो नाबार्ड के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है गोविंद रजलू चिंटाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 68। Question number 68 कह रहा है कि प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक सीवी रमन के रमन इफेक्ट खोज के दिन को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, यह निम्न में से कौन सा तिथि है? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और रमन इफेक्ट से याद रखिएगा कि रमन इफेक्ट के लिए ही सीवी रमन को 1930 में नोबेल पुरस्कार से भी नवाजा गया था और फिर उन्नीस सौ चौवन में सीवी रमन को भारत रत्न भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूलतः किस भाषा में लिखी है? तो महात्मा गांधी जो अपनी आत्मकथा है वो किस भाषा में? गुजराती भाषा में लिखे हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी से और चीज याद रखिएगा कि इन्होंने हिंद स्वराज, सर्वोदय, गीता माँ, सत्याग्रह ये सारे भी पुस्तकों की रचना किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 70। Question number 70 कह रहा है कि पुस्तक of council the challenges of the Modi Jaitley economy के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Arvind Subramanian. और ये कौन थे? भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार भी रह चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन मुगलों के किस भवन में रखा गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली के लाल किले के दीवाने आम भवन में रखा गया था। और मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72 कि 20 रुपए के नोट पर निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान की छवि है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Mount Harriet park का। माउंट हैरियट जो नेशनल पार्क है उसी की छवि है 20 रुपए की नोट पर। लेकिन ये 20 रुपए का जो पुराना वाला नोट था उस पे है, जो अभी जो 20 रुपए का नया नोट आया है उस पे क्या है? एलोरा की गुफाएं हैं। ठीक है, क्लियर है। और देखिए 200 की नोट की अगर बात करते हैं तो 200 के नोट पे सांची स्तूप है, 2000 के नोट पे मंगलयान है, 500 के नोट पे क्या है? 500 के नोट पे लाल किला है, और 100 रुपए के नोट पे क्या है? 100 रुपए के नोट पे है रानी का बाव, 50 रुपए के नोट पे है हम्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र की स्थापना किस देश की सहायता से की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए। ठीक है, परमाणु ऊर्जा से एक चीज और याद रखिएगा कि परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 4 किन दो शहरों को आपस में जोड़ता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुंबई को चेन्नई से जोड़ता है। ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 1 की अगर बात करें तो ये दिल्ली से अमृतसर है, 2 की बात करें तो दिल्ली से कलकत्ता है, 3 की बात करें तो आगरा से मुंबई है, और 4 की बात करें तो मुंबई से चेन्नई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि भारत में गरीबी को परिभाषित किया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? ऑप्शन नंबर बी, प्रति व्यक्ति कैलोरी प्राप्ति से गरीबी को परिभाषित किया गया है। और योजना आयोग के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी से कम वाले और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी से कम प्राप्त जिनको होता है उनको गरीब माना गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि विशेष आहरण अधिकार एसडीआर किससे संबंधित है? तो ये आईएमएफ से संबंधित है, यानी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो, डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और आईएमएफ के द्वारा इसको कब निर्धारित किया गया था? 1971 ईस्वी में एसडीआर को निर्धारित किया गया था। ठीक है, एसडीआर से एक चीज याद रखिएगा कि एसडीआर को गोल्डन पेपर भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि निम्न तत्वों में से कौन सा भूपर्पटी में क्रमशः अधिकतम और न्यूनतम पाया जाता है? तो अधिकतम क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन। और अगर हम न्यूनतम की बात करते हैं तो न्यूनतम पाया जाता है मैग्नीशियम। तो ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
क्लियर है? ऑक्सीजन कितना पाया जाता है? 46.80% के बराबर पाया जाता है। और ऑक्सीजन के बाद सिलिकॉन पाया जाता है 27.72%। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित होते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयन मंडल में स्थित होते हैं। ठीक है, और आयन मंडल में ही क्या होता है, जो कम वायु दाब और पराबैंगनी किरणें कम होता है, इसी के कारण ये आयन मंडल जो होता है वो क्या होता है, आयनीकृत होता है। और इसको संचार उपग्रह बोला भी जाता है। संचार वाले जितने भी चीज़ें वो आयन मंडल में ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रेडक्लिफ रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच है। एलओसी की अगर हम बात करते हैं तो एलओसी क्या है, भारत और पाकिस्तान के बीच नियंत्रण लाइन है। एलएसी क्या है, भारत और चीन के बीच नियंत्रण लाइन है। मैकमोहन रेखा की अगर हम बात करते हैं तो मैकमोहन रेखा क्या है, मैकमोहन रेखा की अगर हम बात करते हैं तो मैकमोहन रेखा उन्नीस सौ उन्नीस में निर्धारित की गई थी। ठीक है, अब भारत और चीन के बीच क्या है, यही मैकमोहन रेखा है। तो 79 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर किसके किसके बीच पूछ रहा है, भारत और चीन के बीच पूछ रहा है। ठीक है, तो भारत और चीन के बीच अगर हम बात करते हैं तो मैकमोहन रेखा सही आंसर हो जाएगा। रेड क्लिफ की अगर हम बात करते हैं तो रेड क्लिफ रेखा जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच है। डूरंड रेखा की अगर हम बात करते हैं तो डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बीच है। तो इस क्वेश्चन में पूछ रखा है कि भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि पटना का स्थानीय समय, तो पटना का जो स्थानीय समय है वो भारतीय मानक समय से आगे है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, भारतीय मानक समय कौन है, साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को माना गया है, और साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर से पश्चिम जाने पर क्या होता है, जो जीएमटी है उससे पश्चिम जाने पर समय घटता है और जीएमटी से पूरब जाने पर समय बढ़ता है। इसीलिए जो भारत का राज्य है एक अरुणाचल प्रदेश और गुजरात, अगर इन दोनों का कंपेयर करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच सूर्योदय और सूर्यास्त के बीच दो घंटा का अंतर हो जाता है। क्लियर है? चलिए, तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोग अपना मार्क्स जो बनाते हैं क्वेश्चन pdf जो ग्रुप में दे दिया जाता है पहले वहां से बना लीजिए, उसके बाद आप कमेंट करके मार्क्स मुझे बताइए कि आप लोगों का मार्क्स कितना आ रहा है। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.